जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे NOT versus YOR के बीच में जो t20blast का आज के दिन का तीसरा मैच खेला जाएगा। कंप्लीट वीडियो देखना, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी सबके बारे में डिस्कस करेंगे। जब आप लोग ये कंप्लीट वीडियो देखोगे ना, और कंप्लीट वीडियो देखने के बाद में आपको किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा। आपको मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, कौन सा प्लेयर कहाँ आपको बैटिंग करता हुआ दिखेगा, कौन इनके मेन गेंदबाज रहेंगे जो कि अपने प्रॉपर आपको चार ओवर कंप्लीट करते हुए दिखेंगे, किस प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में कैप्टन करोगे, किसको वाइस कैप्टन करोगे, तो सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर बिल्कुल एंड तक आपको वीडियो देखना है, बीच में कहीं पे भी वीडियो को स्किप मत करना, बिकॉज कोई भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों से मिस नहीं होनी चाहिए। फिर से बता दूं, NOT versus YOR के बीच में t20blast का आज के दिन का ये तीसरा मैच खेला जाएगा। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े हो, इसी वीडियो के comment सेक्शन प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस के बाद में फाइनल टीम में कोई चेंज करेंगे तो आपको टेलीग्राम पे लास्ट मोमेंट पे अपडेट किया जाएगा, तो ज्वाइन कर सकते हो। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं दोस्तों, तो वेन्यू आपको बता दूं ट्रेंट ब्रिज नोटिंघम के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। टोटल इस वेन्यू पे 58 T20 डोमेस्टिक मैचेस हुए, 34 फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, 23 यहाँ पे सेकंड बैटिंग ने विन करे। तो आप लोग यहाँ से देख पाओगे थोड़ा सा एडवांटेज आपको फर्स्ट बैटिंग के फेवर में जरूर दिखेगा, क्योंकि सेकंड बैटिंग के कंपेयर में फर्स्ट बैटिंग ने यहाँ पे ज़्यादा मैचेस विन कर रखे हैं। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक सौ इकहत्तर के आसपास है, तो ठीक ठाक विकेट आपको मिलेगा। बैटिंग के हिसाब से देखा जाएगा तो एक सौ सत्तर रन तो मेरे हिसाब से टी ट्वेंटी मैच में तो भाई बनने भी चाहिए, क्योंकि एक सौ सत्तर रन अगर नहीं बनेंगे ना तो किसी भी टीम के लिए डिफेंड करना स्कोर को फिर काफ़ी मुश्किल हो सकता है। सबसे बड़ा स्कोर इस वेन्यू पे वॉरविकशायर की टीम के नाम है दो सौ इकसठ और सबसे कम स्कोर यहाँ पे यॉर्कशायर की टीम ने किया केवल साठ रन। स्कोरिंग पैटर्न में आओगे यहाँ से देख पाओगे एक सौ नब्बे प्लस सत्रह बार स्कोर बना, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में पंद्रह बार। अब अगर आप लोग इन दोनों को ऐड करोगे ना तो बत्तीस मैच आपको ऐसे मिलेंगे जहां पे एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर बना है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। तो जो भी टीम इस वेन्यू पे पहले बैटिंग करने की कम से कम एक सौ सत्तर से एक सौ पचहत्तर का स्कोर उस टीम को जरूर यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि अगर इतना स्कोर नहीं बनेगा तो शायद उनके लिए फिर मैच को डिफेंड करना मुश्किल हो सकता है। रिसेंट मैचेस में आओगे यहाँ से आपको ये क्लियर होगा कि भाई पीछे वाले मैचेस में कितना स्कोर बना और इस मैच में आप लोग कितना स्कोर उम्मीद करके चलोगे और उस हिसाब से फिर आप लोग अपना टीम सेलेक्ट कर पाओगे। तो लास्ट मैच की अगर बात करेंगे छब्बीस मई को हुआ था, जो कि इसी सीजन का मैच है। डर्बीशायर की टीम ने एक सौ अठहत्तर करे थे, nottinghamshire की टीम ने एक सौ बयासी बना के यहाँ पे चेज कर दिया था। अब देखो एक सौ अठहत्तर का स्कोर भी यहाँ पे चेज हुआ है। तो यही चीज़ मैंने आपको बोली कि कम से कम एक सौ सत्तर पचहत्तर तो करने पड़ेंगे, अदरवाइज डिफेंड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद में सेकंड मैच में आओगे दस जुलाई दो हज़ार बाईस को इंग्लैंड ने दो सौ पंद्रह करे थे, इंडिया की टीम ने एक सौ अट्ठानवे करके यहाँ पे देखो चेज नहीं कर पाई, लेकिन भाई सेकंड बैटिंग करते हुए भी इंडिया की टीम ने काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस दी थी और ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच है, ठीक है। तो लेकिन दोनों पारियों में आप लोग एक चीज़ देखो, स्कोर बहुत बढ़िया देखने को मिला, जो कि प्लस पॉइंट है कि इस मैच में एक बार फिर से आपको शायद बड़े रन देखने को मिल जाएंगे। थर्ड मैच में आओगे यहाँ पे दुर्रम की टीम ने एक सौ तिरासी करे, nottinghamshire की टीम एक सौ चौरासी बना के चेज करके गई। तो आप लोग पिछले तीन मैचेस के बेस पे ये आइडिया लगा सकते हो कि भाई इस विकेट पे कितने रन आपको देखने को मिल सकते हैं, कम से कम एक सौ के स्कोर की उम्मीद करेंगे। अब देखो होने को तो भाई शायद डेढ़ सौ का स्कोर भी जो है चेज ना हो पाए, लेकिन अकॉर्डिंग टू विकेट देखा जाएगा और हो सकता है कि भाई कम से कम 170 175 के स्कोर में ही बात बनेगी, इससे कम का स्कोर रहेगा तो शायद यहाँ पे डिफेंड ना किया जाए। तो कम से कम जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी 170 का टारगेट तो यहाँ पे ज़रूर लेके चले। उसके बाद में हेड टू हेड मैचेस में देखोगे बारह मैच हुए दोनों टीम्स के बीच में, आठ यहाँ पे नोटिंगम सारे यानी कि एनओटी की टीम ने विन करे और चार यहाँ पे YOR यानी कि यॉर्कशायर ने विन कर रखे। थोड़ा सा एडवांटेज आपको nottinghamshire के फेवर में दिखेगा, लेकिन सिर्फ इनके ऊपर डिपेंड आपको नहीं रहना है। आगे जब आपको प्लेयर के स्टैट्स बताऊंगा और इंपॉर्टेंट पिक्स बताऊंगा ना तो आपको वहां पे क्लियर होंगी चीज़ें कि भाई कौन सी टीम आज के मैच में फेवरेट आपको देखने को मिलेगी। यहाँ से आओगे दोस्तों छः जून को इस वेन्यू पे, सॉरी दोनों टीम्स के बीच में लास्ट मैच हुआ था, यॉर्कशायर ने दो सौ दो करे थे, nottinghamshire ने एक सौ उन्यासी करे। सेकंड मैच में देखोगे यॉर्कशायर ने साठ रन करे, nottinghamshire ने साढ़े तीन ओवर में चेज कर दिया था और ये सात ओवर का मैच था, ये ध्यान रखना डीएलएस के चलते। उसके बाद में थर्ड मैच में आओगे, ये दो हज़ार बीस का मैच है, यॉर्कशायर एक सौ नब्बे, nottinghamshire ने एक सौ चौरानवे। तो अब तक देखोगे हेड टू हेड मैचेस के बेस में तो nottinghamshire यानी कि एनओटी की जो टीम है वो थोड़ा सा यहाँ पे YOR की टीम के ऊपर हावी जरूर रही है। नीचे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन। अब आपको बताऊंगा कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है और कौन से ऐसे प्लेयर है जो कि आपको हर हाल में अपनी टीम में रखने हैं, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करने। तो सबसे पहले एनओटी यानी कि nottinghamshire की टीम की बात करते हैं। यहाँ से देखोगे जोई क्लार्क इनके पास में रहेंगे, एलेक्स हेल्स है, कोलिन मनरो, ये तीन प्लेयर स्टार लगा लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स है भाई nottinghamshire की टीम की। परफॉर्मेंस देखोगे क्लार्क ने नब्बे रन करे हैं तीस के एवरेज के साथ, हेल्स ने देखोगे साढ़े अड़तीस के साथ में एवरेज के साथ सतहत्तर रन करे और लास्ट मैच जो पैंसठ रन की पारी थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पारी थी इनकी। लेकिन एक चीज़ बता दूं, दो मैच में स्टार्टिंग में बिल्कुल फ्लॉप थे, लास्ट ही मैच में पैंसठ रन आए, बाकी देखोगे स्टार्टिंग के दो मैच में इन्होंने बारह या फिर समथिंग तेरह के आसपास रन करे थे। मनरो इंपॉर्टेंट एक मैच में ये भी बढ़िया पारी ऑलरेडी लगा चुके हैं, ठीक है, साढ़े उनतीस का एवरेज है। तो ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर में आपको इंपॉर्टेंट पिक्स मिलेगी एनओटी की साइड से। उसके बाद में नीचे आओगे मोंटगोमरी रहेंगे, साढ़े बत्तीस का एवरेज है, अट्ठानवे रन कर चुके, एक ओवर की गेंदबाजी करवा के सिर्फ एक ही विकेट इनके नाम है। तीन मैच में सिर्फ एक ओवर की इन्होंने गेंदबाजी करवाई, ये ध्यान रखना। ब्रैकेट में जो आपको नंबर्स दिख रहे हैं ना, ये कि भैया किस प्लेयर ने यहाँ पे कितने ओवर अब तक गेंदबाजी करी है, और इससे आपको ये पता लग जाएगा कि कौन इनके मेन गेंदबाज रहेंगे जो अपने चार ओवर कंप्लीट कर सकते हैं, तो कि आप लोगों को टीम बनाने में थोड़ा सा चीज़ें ईजी पड़ जाएंगी, ठीक है। उसके बाद में लिंडन जेम्स है, तीन मैच में केवल चार ओवर, तो मेरे हिसाब से इनके मेन गेंदबाज नहीं रहेंगे, बीच में एक दो गेंदबाजी कर सकते ओवर की। उसके बाद में मूरे लास्ट मैच आपको बोला था भाई डिफरेंशियल में ट्राई करना, ठीक है, अच्छी पारी इन्होंने खेली थी, अगर आपको ध्यान में होगा। तीन मैच में एट्टी नाइन नाइन रन है, साढ़े चौवालीस के एवरेज के साथ में। साइन अफरीदी लास्ट मैच मेरी टीम में वाइस कैप्टनसी में भी थे भाई, तीन मैच में सत्तर रन और तीन विकेट इनके नाम है। कंप्लीट अब तक बारह ओवर अपने करे हैं, मतलब हर मैच में अपने चार ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, तो मेन गेंदबाज इनके जरूर रहेंगे। उसके बाद में स्टीवन मुलाने लास्ट मैच में तगड़ी परफॉर्मेंस, आई थिंक इन्होंने तीन विकेट लिए थे शायद, तीन मैच में उन्नीस रन है, पाँच विकेट निकाल चुके हैं ग्यारह ओवर की गेंदबाजी, तो मेन प्लेयर के रूप में आप लोग इनको भी लेके चल सकते हो। समित पटेल ग्यारह ओवर की गेंदबाजी, मतलब एज ए मेन प्लेयर खेलेंगे, एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, जिनके पूरे पूरे चांस रहेंगे अपने चार ओवर कंप्लीट करने के। अगर पिटाई हो जाए मान लीजिए बाई चांस, हो सकता है फिर इनके एक दो ओवर कट कर लिए जाए, अदरवाइज मेन प्लेयर या फिर मेन गेंदबाज के रूप में आपको खेलते हुए दिखेंगे। और अब तक देखोगे सिर्फ दो ही विकेट इनके नाम है। कार्टर के नाम एक विकेट है, दस ओवर की गेंदबाजी करवाई। मैकर के नाम चार विकेट है, ग्यारह ओवर की गेंदबाजी। अब देखो इनके मेन जो तीन बल्लेबाज है वो आपको बता दिए, जोए क्लार्क के, एलेक्स हेल्स और कोलिन मनरो, ये तीन इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद में चाहो मोंटगोमरी को ट्राई करना कर सकते हो, डिफरेंशियल ट्राई करना है अगर यहाँ पे तो भाई मूरे को एक बार फिर से आप लोग अपनी टीम में एज ए यूनिक ट्राई कर सकते हो। थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करते हो तो आई थिंक और बट जो है बड़ा प्लस पॉइंट अपने लिए बन के जा सकता है। गेंदबाजी डिपार्टमेंट में बात करेंगे तो इनके पास में देखो सबसे पहले तो शाहीन शाह अफरीदी, स्टीवन मुलाने, समित पटेल, कार्टर और यहाँ पे भैया मैकर, मेन तो ये पांच गेंदबाज रहेंगे। जरूरत पड़ती है बीच में एक से दो ओवर की गेंदबाजी यहाँ पे लिंडन जेम्स आपको करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज ये इनके पांच मेन गेंदबाज आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में नीचे आओगे दोस्तों, यहाँ से यॉर्क साइरे की टीम की बात करेंगे। एडम लिथ है, डेविड मलान है, दो प्लेयर जिनका चलना मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच में। अगर यॉर्क साइरे को इस मैच में एक अच्छी परफॉर्मेंस देनी है, लिथ का बल्ला अभी तक हमें बिल्कुल शांत देखने को मिला, केवल उनतीस रन से साढ़े नौ के एवरेज के साथ, लेकिन प्लेयर काफ़ी टैलेंटेड है, किसी भी मैच में वापसी हो सकती है, तो आप लोग अपनी टीम में एज ए यूनिक इनको आज के मैच में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि देखो दो या फिर तीन मैच ये टोटली फ्लॉप जा चुके हैं, बहुत सारे बंदे इनको टीम से अवॉइड करेंगे, लेकिन आप लोग भाई रिस्क उठा सकते हो, रिस्क टेकर हो तो आप लोग आज के मैच में एडम लिथ को अपनी टीम में जगह जरूर दे सकते हो। अगर चालीस पैंतालीस रन की पारी आ गई ना इनके बल्ले से, मान के चलो एक तरफा डिफरेंस क्रिएट करके जाएंगे, ठीक है। मलान तो टी ट्वेंटी का फेवरेट प्लेयर है ही बॉस, एक मैच में अब तक फ्लॉप गया, बाकी दो मैच में ऑन एन एवरेज परफॉर्मेंस के साथ में तीन मैच में टोटल उन्होंने सिक्सटी नाइन रन करे हैं तेईस के एवरेज के साथ। शान मसूद ने एक मैच में ठीक ठाक पारी खेली थी, बाकी दो मैचेस में ये भी फ्लॉप ही थे, तीन मैच में बयालीस रन है, ठीक है। उसके बाद में जेम्स टेरेस्ट्रल की बात करेंगे, दो मैच में अड़सठ रन है, चौंतीस का एवरेज है। इन्होंने फिर भी बाकी प्लेयर के कंपेयर में देखा जाएगा ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पे करके दिखाई, क्योंकि दो मैच में अड़सठ रन है। रेविस इंपॉर्टेंट रहेंगे, नौ ओवर की गेंदबाजी भी करवाई, तीन विकेट भी इनके नाम है, बैटिंग आएगी श्योरली रन भी करेगा, क्योंकि तीन मैच में ऑलरेडी सिक्सटी सिक्स रन कर भी चुका है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ध्यान रखना। जॉर्डन थॉमसन इंपॉर्टेंट है, स्टार मार लो, इन दोनों प्लेयर्स पे बिल्कुल ड्रॉप नहीं करने, ठीक है। तीन मैच में सिक्सटी नाइन रन से तेईस का एवरेज है, तीन विकेट इनके नाम है, और अब तक देखोगे कंप्लीट अपने बारह ओवर की गेंदबाजी करी, मतलब हर मैच में अपने चार ओवर कंप्लीट करके भी जा रहे हैं। डेविड वीजा इंपॉर्टेंट, दो मैच के लिए कंप्लीट अपने चार चार ओवर करके आठ ओवर कंप्लीट करें, तीन विकेट्स भी निकाले और गेंदबाजी में विकेट भी निकाले, प्लस बैटिंग में भी अच्छे रन कर सकते हैं, क्योंकि जब भी मौका मिलेगा बड़ी हिटिंग ये बंदा करके जाएगा। दो मैच में तैंतालीस रन भी है, साढ़े इक्कीस के एवरेज के साथ, गेंदबाजी भी प्रॉपर करेंगे तो इंपॉर्टेंट पिक जरूर बनेंगे। बैन माइक रहेंगे, तीन मैच में दो विकेट है, सात ओवर की गेंदबाजी, प्रॉपर चार ओवर अपने नहीं कर रही, लेकिन दो तीन ओवर तो आप लोग इनके कन्फर्म मान के चल सकते हो। डोम बैस ने तीन मैच में केवल पाँच ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट्स लिए। जे चौहान तीन मैच में केवल आठ ओवर उनतालीस रन से एक विकेट इनके नाम है। मैथ्यू फिशर दो मैच में लगभग सात ओवर की गेंदबाजी और दो विकेट। अब देखो इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे वो आपको बता दूं, सबसे पहले रेविस रहेंगे, जॉर्डन थॉमसन, डेविड वीजा यहाँ से, ठीक है।
मैथ्यू फिशर, ये आपको चार गेंदबाज मिलेंगे। लेकिन देखो मेन गेंदबाज इनके बैन माइक भी हैं, मेन गेंदबाज इनके आपको डोम बैस भी मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन इनके पास में ऑप्शंस बहुत सारी अवेलेबल हैं। टोटल ऑप्शंस की बात करूँगा, रेविस रहेंगे, जो थॉमसन रहेंगे, तीसरी ऑप्शन विजय की रहेगी, चौथी माइक की, डोम बैस रहेंगे, चौहान और यहाँ पे मैथ्यू फिशर, मतलब सात गेंदबाजी विकल्प इनके पास में है। इसी वजह से ये कन्फर्म नहीं हो पाता कि भाई कौन कितने ओवर करेगा। लेकिन फिर भी मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं आपको बताऊँगा ना तो जॉर्डन थॉमसन है, डेविड वीजा, इनके चार चार तो आप लोग मेरे हिसाब से कंप्लीट समझ के चलो, ठीक है। फिशर के भी हाई चांस रहेंगे, ये भी शायद आपको अपने चार ओवर कंप्लीट करते हुए दिख जाए। उसके बाद में रेविस के हाई चांस है, ठीक है। तो ये चार प्लेयर आई थिंक यहाँ पे कंप्लीट अपने चार चार ओवर डाल सकते हैं। बाकी दो तीन जो गेंदबाज बचेंगे वो मिलके भाई आपको सात से आठ ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। बैटिंग में इंपॉर्टेंट पिक्स की बात करेंगे, एडम लिथ, डेविड मलान रहेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे देखो हाई चांस रहेंगे जॉर्डन थॉमसन, रेविस की बैटिंग आपको जरूर देखने को मिलेगी, क्योंकि मिडल ऑर्डर उतनी फॉर्म में है नहीं। शान मसूद के बल्ले से ज़्यादा रन निकले नहीं है, टेरेस टेलर ने तो फिर भी चलो ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके दिखाई है, ठीक है। तो ये आपको पता है कि ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर इस मैच में यॉर्कशायर की साइड से मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी लेना चाहो किसी को तो जरूर लेके चल सकते हो। अभी देखोगे पूरे स्टेट्स आपके सामने, सीधा आपको मैं डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे लेके चलूंगा। एक एक प्लेयर आपके लिए बता दिया भाई कौन कौन इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधा डेमो टीम पे चलते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको बताऊंगा मैं अपनी टीम में कौन कौन से प्लेयर्स को पिक करूंगा, लेकिन जो फाइनल टीम रहेगी टॉस के बाद वो आपको Telegram Channel पर ही मिलेगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ से बात करते हैं विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में। सबसे पहले मैं जोई क्लार्के को टीम में पिक करूंगा, ठीक है। एक बार सीधा मेरा टीम कॉम्बिनेशन आपको बता दूं। बैटिंग सेक्शन से हेल्स को रखूंगा, कोलिन मनरो को रखूंगा, डेविड मलान को रखूंगा, ये तीन मेरी कॉमन पिक्स रहेंगी। बैट ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में आओगे, मुलाने को रखूंगा बिकॉज हाई चांस है चार चार ओवर कंप्लीट करे। अब देखो तैंतीस परसेंट सिलेक्शन में आपको समित पटेल मिलेंगे, लेकिन उन्हें भाई गेंदबाजी प्रॉपर करवाई है, विकेट जरूर इनको कम मिले लेकिन अपने ओवर कंप्लीट करवा रहे हैं, वो चीज़ ध्यान रखना। तो आप लोग अगर ट्राई करना चाहो ना कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सिलेक्शन बेस देख के आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको बता दिया इंपॉर्टेंट प्लेयर है, कम से कम तीन ओवर तो कंफर्म मान के चलो, और विकेट भाई ये भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब तक उतना अच्छा परफॉर्म किया नहीं, उस वजह से सिलेक्शन थोड़ा सा कम है। नीचे मैथ्यू रेविस को रखूंगा, जॉर्डन थॉमसन को रखूंगा, डेविड वीजा को रखूंगा, ये चार देखो मान के चलो कॉमन पिक्स है जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन से अपनी टीम में जरूर लेके चलने हैं। बॉलिंग सेक्शन में आओगे शाहीन अफरीदी मिल जाएंगे, नीचे आओगे यहाँ से बात करूँ मैथ्यू फिशर ट्राई करो, यहाँ से बैन माइक को ट्राई करो, उसके बाद में नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं, मैकर के साथ में जरूर जा सकते हो, लेकिन मैकर के साथ में तब जाना जब यहाँ पे एन ओ टी की जो टीम है ना वो अगर आपको पहले गेंदबाजी करती हुई दिखे, ठीक है, तब आप लोग इनके साथ में जा सकते हो। अभी देखोगे बैटिंग डिपार्टमेंट में एडम लिथ जो कि आपको बता चुका हूं, एक बार फिर से आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक हो सकती है दोस्तों, जगह देना चाहो अपनी टीम में दे सकते हो। मोंटगोमरी को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में टेरेस टेलर और यहाँ पे टॉम मूरे, दो ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। इनमें से भी अगर आपको किसी को पिक करना है कर सकते हो। फिलहाल मैं किसके साथ में जाऊंगा, मूरे को टीम में पिक करता हूं, क्योंकि भाई देखो थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करना तो मजा आ जाएगा, क्योंकि ये बंदा बढ़िया प्लेयर है और डेफिनेटली रन भी कर सकता है। आप लोग देखो सिलेक्शन बेस जाना तो यहाँ पे टेरेस सेल को जो है अपनी टीम में रख सकते हो। उसके बाद यहाँ से मैं पिक कर लेता हूँ अभी के लिए चलो मैं मूरे के साथ में नहीं, मैं यहाँ से थोड़ा सा रिस्क लूँगा और मैं यहाँ से एडम लिथ के साथ में जाऊँगा। गेंदबाजी डिपार्टमेंट से फिलहाल मैं मैकर को टीम में रखता हूँ। तो ये मेरा जो है आपको ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन दिखेगा, ठीक है। अब इसमें भी अगर आपको कोई चेंजेस करने कर लेना। फिलहाल बता दूं एडम लिथ थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है, तो आप लोग ये ध्यान रखना, इसकी जगह अदर किसी को लेना चाहो अपने अकॉर्डिंग रख लेना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, Jordan Thompson, David Wiese, Matthew Revis, Steven Mullaney, ठीक है। उसके बाद में एलेक्स हेल्स जो कि लास्ट मैच तगड़ी परफॉर्मेंस करके आए हैं, कोलिन मनरो है, डेविड मलान है, जोई क्लार्क है, ये सारे ही सारी बेस्ट ऑप्शन हैं। अब मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि भाई सिर्फ इसको करना, देखो किसी को भी करो, चॉइस आपकी है। ऑलराउंडर सेक्शन मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन हो सकती है आपके लिए, जॉर्डन थॉम्पसन, डेविड विजा या फिर मैथ्यू रेविस। मुलाने देखो जरूर अच्छे प्लेयर है, गेंदबाजी अच्छी करी है, लेकिन ये जो तीन प्लेयर है ना, ये मेरे हिसाब से मुलाने से तगड़ी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो कोशिश करो इन तीन में से किसी को कैप्टन रखो, वाइस कैप्टनसी हेल्स में से रख लो, मुनरो, डेविड मलान, यहाँ पे जोई क्लार्क है, इनमें से भी आप लोग एज ए वाइस कैप्टन किसी को ट्राई कर सकते हो। तो ये फिलहाल ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है, कोई चेंज करूंगा आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद अपडेट करूंगा। कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना Telegram Channel को, बिल्कुल भी मिस मत करना, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। अगर आपने वीडियो कंप्लीट देखा, वीडियो पसंद आया, वीडियो में बताइए इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी ना दोस्तों, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। मिलते हैं फिर दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।